शेव करने से बाल ज्यादा जल्दी और डार्क आते हैं शेविंग नहीं ये जेनेटेक्स और हॉर्मोन्स है जो बोडी हैर के कलर, ठिकनेस और ग्रोध पर असर डालता है रेजर ब्लेड स्किन के सरफेस पर के बाल कट करता है जिससे उसका टेपर्ड एंड कट होता है इसी के कारण वो धिक और डार्क दिख सकते हैं रेजर शेयर करना सेफ है रेजर्स में बहुत बैक्टीरिया होते हैं जो इन्फेक्शन्स फैला सकते हैं इसे शेयर करना बिलकुल भी सही नहीं है ये भी रेकमेंडेड है कि चहरे और बॉडी के लिए अलग टाइप के रेजर्स यूज करें क्योंकि हर पार्ट में अलग-अलग प्रकार के बैक्टीरिया होते हैं और बाल हटाने के लिए अलग-अलग टाइप के ब्लेड्स लगते हैं शेव करने के डिरेक्शन से फरक नहीं पड़ता ग्रोथ के डिरेक्शन में शेव करने से इंग्रोन हैर के चांसेस कम होते हैं हालाकि बाल स्किन के एकदम करीब कट नहीं होते अगर आपको close shave चाहिए तो आप पहले growth की direction में shave करें और फिर opposite direction में साबुन और shaving cream एक जैसा काम करते हैं Dermatologist के अनुसार shaving cream irritation कम करता है और clean shave देता है अगर shaving cream खतम हो गया है तो आप साबुन की जगह conditioner, aloe vera या baby oil का इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप अपना चहरा shave करने हैं तो आप एक creamy moisturizer का इस्तमाल करें ताकि blade smoothly glide हो नए sharp razor यूज करने से dull blade से ज्यादा nix और cuts होते हैं एक dull razor blade ज्यादा nix, cuts और skin redness कर सकता है क्यूंकि ये आपके body hair को खीचता है और rough महसूस होता है जब आप अपने skin पर glide करते हैं इसी वजह से shave करने के बाद ज्यादा irritation हो सकती है जब आप जल्दी में हो तो पानी के बिना shave कर सकते हैं dry shave से razor burns, ingrown hair और skin irritation भी हो सकता है shave करने वाले area को पानी में 3-5 मिनट तक सोक करने से hair follicles soft हो जाता है और कोई भी shaving gel या cream use करने से smooth shave मिलती है shaving skin को dry और flaky बना देता है एक sharp razor blade actually dry और flaky skin को exfoliate करता है जब वो बाल निकाल रहा होता है ज्यादा देर अपने skin को गीला रखने से या lubrication के बिना shave करने या dull blade use करने से dryness होता है इसलिए soothing post hair removal lotion लगाएं अपने चहरे या body पर जैसे फज़व इससे skin hydrate होती है और redness, bumps या ingrowns नहीं होते shaving से skin dark हो जाती है केवल shaving से skin dark नहीं होती पर गलट technique इस्तमाल करने से जैसे dry shaving या after care skip करने से ingrown hair आती है जिससे pigmentation हो सकता है इसलिए सही तरीके अपनाएं और tension free रहें shaving के लिए preparation की ज़रुरत नहीं है हाला कि हम चाते हैं ऐसा ना हो पर shaving करने से पहले exfoliate करने से बाल lose होते हैं और ingrown hair नहीं आते आप ये आसान scrub लगा सकते हैं जिसके लिए आपको ज़रूत है सिर्फ coffee powder और शहतकी अपने body पर scrub करने smooth shave पाने के लिए आप एक razor को कही मैने यूज़ कर सकते हैं आपको हर 5-7 shaves के बाद razor बदल देना चाहिए खास कर अगर वो गीले shower areas में रखते हो तो लंबे समय तक चलाने के लिए blades पर vaseline के एक thin layer लगाएं इस्तेमाल करने के बाद आप blade refill करने वाले razor भी खरीच सकते हैं और change करते रह सकते हैं disposable razor की जगए हम आशा करते हैं आपको shaving करने के process को समझने में आसानी हुई हो subscribe करना ना भूले और bell icon दबाएं अंतिल नेक्स ताम स्टे तुन और स्टे ग्लाम्रिस